नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। हिंदू पंचांग के अनुसार बैसाख माह के शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि को नरसिंह जयंती मनाई जाती है। मान्यता है कि इस दिन भगवान विष्णु ने नरसिंह अवतार लिया था। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि साल 2023 में नरसिंह जयंती कब है, 3 या 4 मई को, शुभ मुहूर्त क्या रहेगा, पूजा का समय क्या रहेगा, व्रत की विधि क्या है और पारण का समय क्या रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी व्रत एवं त्योहारों की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। भगवान नरसिंह की पूजा शाम के समय करने का विधान है। मान्यता है कि भगवान विष्णु ने असुरराज हिरण्यकश्यप का वध करने के लिए दिन के ढलने और शाम के आरंभ होने के मध्य का समय चुना था। इस समय में ही उन्होंने नरसिंह अवतार लिया था। भगवान नरसिंह की पूजा अर्चना करने के लिए स्नान आदि से निवृत्त होकर स्वच्छ वस्त्र धारण करें। एक चौकी पर पीले रंग का वस्त्र बिछाकर उस पर भगवान नरसिंह की मूर्ति या उनकी तस्वीर को स्थापित करें। शंख या लोटे के माध्यम से जलाभिषेक करें। उसके पश्चात फल, फूल, पीला चंदन, अक्षत आदि अर्पित करें। नारियल, केसर, फल, मिठाई आदि का भोग लगाएं। घी का दीपक जलाएं। धूप जलाकर भगवान नरसिंह का ध्यान करते हुए उनके मंत्रों का जाप करें। उसके पश्चात आरती करें। सूर्योदय से लेकर दूसरे दिन सूर्योदय तक अन्न ग्रहण ना करें। साल 2023 में नरसिंह जयंती 4 मई 2023 दिन गुरुवार को है। पूजा का समय रहेगा शाम के चार बजकर अट्ठारह मिनट से छह बजकर अट्ठावन मिनट तक। कुल अवधि रहेगी 2 घंटे 40 मिनट की। पारण का समय रहेगा 5 मई की सुबह पाँच बजकर अड़तीस मिनट के बाद। चतुर्दशी तिथि का आरंभ होगा 3 मई की रात ग्यारह बजकर उनचास मिनट पर और समाप्ति होगी 4 मई की रात ग्यारह बजकर चौवालीस मिनट पर। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।